मेरे इस चैनल पर आने वाले सभी साथियों को, दर्शकों को मेरा सादर सप्रेम नमस्कार। Rashtra Gaatha चैनल के माध्यम से कल मैं जिनकी चर्चा कर रहा था, जिन अज्ञात क्रांतिकारियों को दे रहा हूं, उनके साथ उसी श्रृंखला में Gulab Singh और Amrik Singh, श्री Gulab Singh और दूसरे उन्हीं के भाई श्री Amrik Singh, वो किस प्रकार से कैसे पकड़े जाते हैं, ये कल के एपिसोड के अंदर मैंने बताया था। हाँ, Gulab Singh के पैरों में बेड़ियां और हाथों में हथकड़ियां डाल दी गई। दोपहर को एक थानेदार Gulab Singh के पास पहुंचा और उससे पूछताछ आरंभ की। तुम क्रांतिकारी दल में कब से शामिल हुए थे? और Gulab Singh ने उत्तर दिया, मैं किसी क्रांतिकारी दल के विषय में नहीं जानता और ना ही मैं किसी दल का सदस्य हूं। तो फिर तुम क्या करते हो? जवाब मिला, मैं खालसा विद्यालय का विद्यार्थी हूं। क्या पुलिस से तुम्हारी कोई दुश्मनी है? नहीं। तो फिर तुमने पुलिस के आदमियों की जान लेने के लिए पंजाब के छह बड़े शहरों में बम क्यों रखे थे? जवाब मिला, ना मैंने कोई बम रखे थे, ना कोई मुझे उनके बारे में किसी भी प्रकार की जानकारी है। Gulab Singh के उत्तरों से थानेदार बहुत निराश हुआ। उसने कहा, ठीक है, हम दूसरी तरह से इलाज करेंगे। Gulab Singh को किसी सुनसान जगह पे ले जाया गया और बड़ी बेरहमी के साथ उसकी पिटाई की गई, पर फिर भी पुलिस वाले उसके मुख से कोई भी भेद नहीं खोल सके। पुलिस वालों को यह आश्चर्य था कि जिन यातनाओं से त्रस्त होकर अच्छे अच्छे अकड़बाज भेद खोल देते थे, उन सभी यातनाओं को ये कोमल किशोर, कल मैं बता रहा था कि Gulab Singh किस प्रकार के व्यक्तित्व का मालिक था, कैसे मासूमियत थी चेहरे पर, कोमलता थी, विनम्र, शालीन, और ये इस प्रकार का कोमल किशोर झेल गया ये सब कुछ।
और उसने अपने किसी साथी को फांसने के लिए, फंसाने के लिए अपना मुँह तक नहीं खोला। पुलिस ने ये हथकंडे सभी गिरफ़्तार साथियों पर आजमाए और उनमें से कुछ कच्चे भी निकल पड़े, कुछ कमज़ोर भी निकल पड़े, जिन्होंने सारा भेद पुलिस के सामने खोल दिया। हाँ। उनमें से कुछ मुखबिर भी बन गए। आखिर आतशी चक्कर के क्रांतिकारियों, आतशी चक्कर की कल की संस्था के बारे में मैंने कल के एपिसोड के अंदर डिटेल में बताया किसने बनाई, कैसे बनी। ये सारे आतशी चक्कर के ही दल के सदस्य थे। आखिर में आतशी चक्कर के क्रांतिकारियों पर लाहौर षड्यंत्र केस के अंतर्गत एक और पूरक मुकदमा चलाया गया। सरकारी पक्ष की ओर से वकील कौन थे? पंडित ज्वाला प्रसाद ने मुकदमा पेश किया। अब ये पंडित ज्वाला प्रसाद कौन थे? पंडित ज्वाला प्रसाद उस समय के कांग्रेसी लीडर लाहौर के, ये सरकार की तरफ़ से क्रांतिकारियों के विरुद्ध केस लड़ रहे थे। ऐसे एक नहीं, बीसों उदाहरण हैं। ये आपके मोतीलाल नेहरू, ऐसे बहुत सारे नाम बता सकता हूँ जो दो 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 लाख, चार चार लाख उस समय एक एक दिन का दो दो चार चार हज़ार लेते थे और किसके पक्ष में? सरकार के पक्ष में खड़े होते थे। बोलते हैं आज़ादी कांग्रेस ने लेके दी, एक कांग्रेसी ने गोली नहीं खाई, एक कांग्रेसी फांसी पर नहीं चढ़ा, एक कांग्रेसी लीडर काला पानी की जेल में नहीं गया, एक कांग्रेसी लीडर लाठी से नहीं मरा, गोली से नहीं मरा, फांसी नहीं झूला, काला पानी नहीं गया। और ये बात करते हैं वीर सावरकर की, क्रांतिकारियों के सम्राट वीर सावरकर की। उसके पैरों की शायद ये धूल भी नहीं बन सकते। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंडित ज्वाला प्रसाद कांग्रेसी लीडर सरकार की ओर से पक्ष रख रहा था, सरकारी पक्ष की ओर से मुकदमा पेश किया। क्रांतिकारियों के वकील थे लाला श्यामलाल। श्यामलाल बहुत ही योग्य और देशभक्त व्यक्ति थे। वह उन क्रांतिकारियों को बिल्कुल अपने बच्चों की तरह मानते थे। विशेष ट्रिब्यूनल के सामने दो वर्ष तक मुकदमा चला। इस ट्रिब्यूनल के अध्यक्ष थे मिस्टर ब्लेकर। 13 दिसंबर 1933 को हाँ मुकदमे का फैसला सुना दिया गया। फैसले के अनुसार Gulab Singh और Amrik Singh को, यानी उनके भाई को, दोनों को फांसी और रूपचंद, जहांगीरी लाल, मलिक कुंदन लाल को आजीवन कारावास का दंड सुनाया गया और मलिक नाथूराम को सात वर्ष का कठोर कारावास की सजाएँ सुनाई गई। दस अभियुक्तों को दो वर्ष से लेकर चार वर्ष तक के कठोर कारावास के दंड सुना दिए गए। जिन अभियुक्तों को बरी किया गया, वे थे धर्मवीर जयप्रकाश, दयानत राय, बंसीलाल और महाराज कृष्ण। ये पाँच महाशय वो थे जो पुलिस की मार नहीं सहन कर सके। इनसे जो भेद लेने थे लेकर के इनको बरी कर दिया गया। इस मुकदमे में हाँ जो व्यक्ति मुखबिर बन गए थे, जो व्यक्ति मुखबिर बन गए थे हाँ जिनको बरी किया गया वो तो नाम मैंने बताया अलग, जो मुखबिर बन गए थे उनका नाम था इंद्रपाल। हालाँकि इंद्रपाल शुरू में क्रांतिकारियों के साथ बम बनाने का अच्छा प्रशिक्षक था और सब काम किए थे, लेकिन अब वो शायद वो मार नहीं सहन कर सके, तो वो नाम थे इंद्रपाल खैराती लाल, हाँ, सियाराम, सरनदास और मदन गोपाल। बाद में इंद्र सेन ने कोई गिल्ट अंदर से आवाज आई होगी कि तुमने ये क्या किया, तो इसने इंद्रपाल ने अपने बयान बदल दिए और उसने पुलिस को अत्याचारों की, पुलिस के अत्याचारों की अदालत में शिकायत की कि पुलिस ने मेरे से अत्याचार कह करके मेरे ऊपर मनवा लिया और लिखवा लिया कि मैं दोषी हूं, मिलॉर्ड मैं दोषी नहीं हूं। ऐसा कहने वाले इंद्रपाल, अंदर से आवाज आ गई कि तुम गलत कर रहे हो, हो जाओ कुर्बान देश के लिए, गलत मत करो। लेकिन ये बात भी पूरी तरह से सरकार ने नहीं मानी और अंततः उसे भी मृत्युदंड सुनाया गया। इस फैसले के विरुद्ध हाई कोर्ट में अपील की गई।
हाई कोर्ट के फैसले के अनुसार Gulab Singh के भाई Amrik Singh को बरी कर दिया गया। अब ये भी एक आश्चर्य डालने वाला फैसला था, आश्चर्य में पड़ जाने का फैसला था। Gulab Singh और Amrik Singh दोनों एक साथ सब काम कर रहे थे। Gulab Singh को फांसी और उसको हम बरी कर रहे हैं, Amrik Singh को बरी कर दिया गया। Gulab Singh और इंद्रपाल को मृत्यु दंड को घटाकर उन्हें आजीवन कारावास सुनाया गया। अपील की गई थी हाई कोर्ट में। Gulab Singh सोच रहा था कि यदि फांसी का दंड हो गया होता तो अच्छा था। वे करतार सिंह सराभा और सरदार भगत सिंह के साथ स्थान पाने के लिए उत्सुक था। अब ये तो Gulab Singh बोल रहे हैं जिनको फांसी की सजा घटाकर उनको आजीवन कारावास दिया गया है। और उधर उसका भाई Amrik Singh क्या सोच रहा है? भाई Amrik Singh सोच रहा है, पहले तो फांसी का दंड उसको सुनाया गया था Gulab Singh को और इसको बरी कर दिया गया। मैं भी अपने भाई के साथ फांसी लग जाता, मैं अपने भाई के साथ फांसी लग जाता। और Gulab Singh जिसकी फांसी की सजा घटा करके बोला गया और वो बोल रहा है, काश मैं भी, मुझे भी फांसी का दंड ही बना रहता तो मैं सरदार करदार करतार सिंह सराभा और सरदार भगत सिंह के साथ ही स्थान पाने का उत्सुक था। मेरी इच्छा थी मेरा भी उन्हीं बलिदानियों में नाम आता, मैं बचना नहीं चाहता। मेरी कुर्बानी, मेरा बलिदान देश के अन्य और नवयुवकों को तैयार करेगा। हाँ, मैं जिन क्रांतिकारियों को आपके सामने ला रहा हूं, ये सब अज्ञात क्रांतिकारी हैं। यानी अज्ञात मतलब कहीं इतिहास में इनका नाम नहीं। और एक से एक बढ़कर के आपने देखा होगा 434, 35 ऐसी कुछ वीडियोस आप तक पहुंची होंगी। ये 190 वर्ष का इतिहास लिया है मैंने। ये कालखंड कौन सा है? सत्रह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस। इंडिविजुअल बेस पर सशस्त्र चुनौती देने वाले क्रांतिकारी और दल बनाकर, ग्रुप बना करके देश विदेश में प्रचार करते हुए कमाई के लिए गए, पैसा कमाया, शस्त्र खरीद के भेजे, शिप में बैठकर और साथियों को लेकर चलो भारत, भारत को आजाद कराना है।
हाँ, गदर पार्टी के वो हीरोज, इधर श्यामजी कृष्ण वर्मा और वीर सावरकर का लंदन के अंदर, इंग्लैंड में श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा बनाया गया वो इंडिया हाउस, जिसमें यहाँ से हायर एजुकेशन के लिए जाने वाले विद्यार्थियों को पकड़ लिया जाता था, ट्रैप किया जाता था, देखा जाता था कि ये यहाँ से एजुकेशन पूरी करने के बाद भारत के अंग्रेजों के साथ मिल करके टाई हैट पहन करके बाकी भारतीयों को पर रूल करने जाएगा और उनके अत्याचारों में शामिल हो जाएगा या इन दुष्टों के खिलाफ वहां लड़ेगा, मारेगा और मरेगा। इन महान नायक नायकों का, क्रांतिवीरों का एक ही स्वप्न था कि भारत माँ की स्वतंत्रता की बेड़ियां किसी तरीके से कटनी चाहिए। आ, कितने लोग किस प्रकार से, और जब हमें बताया जाता है कि आज़ादी चरखे ने लेके दी, सत्याग्रह ने लेके दी, अहिंसा ने लेके दी, तो इससे बड़ा कोई और मजाक हो नहीं सकता। अट्ठा-, उन्नीस, अठारह सौ पचासी को बनाने वाला, कांग्रेस को बनाने वाला इटावा का कलेक्टर एक अंग्रेज, जनरल ए ओ ह्यूम, और 1912 तक ब्रिटिश सरकार का सेक्रेटरी ही इसका महामंत्री, जनरल सेक्रेटरी होता था। यानी पूरी तरह से गवर्नमेंट की कांग्रेस। और बनाई क्यों गई थी ये कांग्रेस? अंग्रेजों की सेवा के लिए, रक्षा कवच के लिए। और हमें ये बताते हैं कि कांग्रेस देश की आजादी के लिए लड़ रही थी। 1910 में जब सावरकर को 2 जन्म का कारावास मिला, और वो भी काला पानी, नारकीय, घोर नरक से भी परे का वो दंड होता था। उस समय, उस समय 10वां प्रेसिडेंट कांग्रेस का लगातार अंग्रेज था और ब्रिटिश सरकार का सेक्रेटरी था और कांग्रेस का महामंत्री था। ये किस मुंह से कहेंगे कि कांग्रेस ने देश की आज़ादी के लिए काम किया? और मिस्टर एटली का जवाब आपके ध्यान में होगा ब्रिटिश पार्लियामेंट के, ब्रिटिश पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर उस समय पूछा गया उससे, भाई 1942 के आप क्विट इंडिया मूवमेंट से डर के भाग आए। और एटली का क्या जवाब था? वो तो 10 दिन के अंदर फ्लॉप हो गया था, सब लीडर पकड़ लिए गए थे, उसका तो कोई नामो निशान नहीं था। तो फिर नेताजी सुभाष चंद्र बोस और आजाद हिंद सेना का जो आखिरी अटैक था, दो बातें जो इमीडिएट कारण उन्होंने बताए, एक तो उस समय की नेवी का विद्रोह करना, समुद्र लॉक हो गया था, और दूसरी तरफ भारत के अंदर उनके नेतृत्व में पैंसठ हजार जो फौज काम कर रही थी, उनमें भी आजाद हिंद फौज के सैनिकों का संदेश पहुंच गया था और विद्रोह अंदर ही अंदर पनप रहा था। यही सेना अंग्रेजों को मार देती, जान बचाने के लिए हमको जल्दी से आना पड़ा, छोड़ना पड़ा। गांधी का कहीं नाम नहीं आता। गांधी और नेहरू दोनों ने एक लाठी तक नहीं खाई। जेलें भी जिनकी वीआईपीस थी, जेलें भी जिनकी वीआईपीस थी, सेक्रेटरीज मिले हुए थे जेल में, स्टेशनरी मिलती थी लिखने के लिए, सब तरह की सुविधाएं थी। अरे जेलें तो उनकी थी जो मैंने आपके सामने 434 के आसपास 35 जो मैं एपिसोड लाया हूं आपके साथ, इनकी जेलें देखो ना कैसी थी जरा, किस प्रकार का संघर्ष करते हुए कितने लोग फांसी के तख्ते पर, घोर नारकीय दंड काला पानी का भुगतते हुए 90% वहीं मर खप गए, कहीं उनका पता नहीं चला। कुछ लोग जेलों के अंदर लंबी यातनाएं और कष्टकारी यात्राएं सहते हुए वहीं दम तोड़ गए, घर तबाह हो गए, गांव के गांव जला दिए गए। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद गांव के गांव जला दिए गए। हाँ, आ, समझना होगा। स्वामी विवेकानंद जी ने एक बड़ी अच्छी पंक्ति कही थी। आज उन 12 जनवरी है, उनका जन्म दिवस भी है। मैं एक स्कूल के एक फंक्शन में गया था, वहाँ भी मैंने ये विषय रखा है। आज इस चैनल के माध्यम से विषय तो नहीं रख रहा, पर उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही थी, हमारा देश विदेशी सेनाओं से लड़कर हार कर गुलाम नहीं हुआ। हमारा देश, हमारा देश यहाँ के गद्दारों के कारण गुलाम हुआ। और वो गद्दार आपको शाम को जब चैनल खोलोगे दिख जाएंगे, 6 बजे से 10 बजे तक बहुत से दिख जाएंगे। उन गद्दारों को पहचानिए, इन अज्ञात देशभक्तों को पहचानिए, इनको श्रद्धा सुमन देने का जो कार्य मैंने आरंभ किया है इस चैनल के माध्यम से, अगर आपको ये मेरा प्रयास आपको अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और इसको शेयर करिए। नमस्कार, जय भारत, धन्यवाद।